Delhi में नगर निगम चुनाव की तैयारियां पूरी हो चुकी है, लेकिन अब अटकलें हैं, तीनों निगमों को एक करने का मुद्दा उठ चुका है. आम आदमी पार्टी और दिल्ली सरकार का कहना है कि BJP अपने फ़ायदे के लिए तीनों निगमों को एक करने का काम कर रही है. वहीं BJP का कहना है अगर तीनों निगम एक हो जाएंगे तो Delhi में बेहतर विकास हो सकता है. निगम के चुनाव भी अभी टाले जाने की बात की जा रही है. हमारे साथ पार्षद और BJP नेता रजनीश बबलू पांडे जी मौजूद हैं, इनसे बातचीत करेंगे. पहले सबसे पहला सवाल तो ये कि तीनों निगम एक होने से Delhi वासी का कैसे फ़ायदा होगा?
देखिए, तीनों निगम एक होने से जो हमारे ईस्ट Delhi में फंड की कमी है, जो हम अपने सफाई कर्मचारियों को, टीचरों को, डॉक्टरों को सैलरी नहीं दे पाते, तो ये BJP का मानना है कि जब ये तीनों mcd एक हो जाएगी तो हम हमारे पास रेवेन्यू बहुत अच्छा आएगा, ताकि जो ईस्ट Delhi की हालत है वो ऐसी हालत ना हो और हम अपने ईस्ट Delhi में भी जो जितने भी हमारे सफाई कर्मचारी, डॉक्टर, टीचर, जिसकी भी तनख्वाह रुक गई है वो हम आसानी से दे सकें.
जी। जी। अगर अभी की स्थिति बात करी जाए, अगर अभी की स्थिति की, तो कर्मियों के छः छः महीने की, पाँच पाँच महीने, चार चार महीने, तीन तीन महीने की सैलरी अटक जाती है. उसका कारण क्या रहा? यही रहा कि तीन तीनों जो निगम थी वो अलग अलग थी.
हाँ, कारण यही रहा कि जो तीनों निगम था इसमें कहीं तक भी mcd को लॉस हुआ है अलग-अलग होने पर. और आप देखिए कि ईस्ट Delhi की जो हालत है वो किसी निगम की नहीं है और इसीलिए हम अपने सभी सफाई कर्मचारी को छः छः महीनों की तनख्वाह भी उनकी पेंडिंग है जो नहीं दे पा रहे, क्योंकि ईस्ट Delhi में रेवेन्यू बहुत कम है जिससे हम सैलरी नहीं दे पाते.
जी। रेवेन्यू का मुद्दा बहुत बड़ा है, इसलिए तीनों निगमों को एक करने की बात कर रहे हैं. लेकिन अब चुनाव नज़दीक है, ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन महीने तक टल जाएंगे चुनाव, उसके बाद चुनाव होना है. मुद्दे क्या रहने वाले हैं इस बार? आप किस मुद्दों के साथ आप जनता के बीच में जाएंगे, अपने वार्ड में घूमेंगे?
देखिए, मुद्दा हमारा वही है विकास कार्यों का, और जो मेरे पाँच सालों में जितने भी विकास कार्य हुए हैं वो मैंने करे हैं, और जो रह गए हैं जैसे कि हमारे वही फंड के कारण, जैसे हमारे ईस्ट Delhi में मेरे वार्ड में जैसे बारात घर की कमी है और पार्किंग की समस्या है हमारी जनता की और बारात घर की, तो वही अगर मैं आती हूँ तो अपने वार्ड में जो है बारात घर का बनाने का प्रयास करूँगी और जो हमारी जनता की आ, मांग है पार्किंग के लिए उसको मैं आगे अपना कार्य पूरा करूँगी.
जी। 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 दिल्ली सरकार ने हर जगह बैनर और पोस्टर लगा दिए कि mcd में भी केजरीवाल. लगता है कि mcd में केजरीवाल या दिल्ली सरकार आम आदमी पार्टी आ सकती है वहाँ पर?
देखिए, झूठ के मुद्दे से देखा जाएगा तो सिर्फ केजरीवाल झूठ बोलते हैं और जो भी पार्षद है वो अपने काम से जाने जाते हैं. तो mcd जो भाजपा के सभी कार्यकर्ता हैं वो विकास कार्यों से जाने जाते हैं, तो ये तो जनता तय करेगी कि उनको काम चाहिए या झूठ चाहिए।
आपकी दिल्ली सरकार पर आरोप लगा रहे, दिल्ली सरकार आप पर आरोप लगाते हैं कि आप लोग कामकाज नहीं करवा पा रहे जो निगम के कर्मी हैं उनसे। यही वजह है कि पाँच साल में अभी भी दिल्ली में कुछ सुधार नहीं हुआ, ना कुछ विकास हुआ और हालात बद से बदतर बनते हुए नजर आए।
देखिए, केजरीवाल जी ने जो हमारा फंड था वो भी हमें दिया नहीं, जो उन्होंने हमारा वो देते थे। उन्होंने हमेशा हमारा जो बकाया रा, वो है राशि, वो उन्होंने दी नहीं, जिससे हम अपने कर्मियों को, सफाई कर्मचारी, टीचर, डॉक्टर को फंड नहीं दे पाते, क्योंकि उन्होंने फ्री के चक्कर में दिल्ली को ऐसे घाटे पे उतार दिया है कि हर चीज़ उन्होंने फ्री कर दी, तो वो फ्री कहाँ से भरेंगे, उसकी भरपाई कहाँ से होगी, ये तो केजरीवाल जी ही बता सकते हैं।
जी। ठीक है, आखिरी सवाल, दिल्ली सरकार ने बहुत कुछ बीते सालों में कामकाज किया, वो लोगों तक पहुंचते हैं, अपनी उपलब्धियां गिनवाते हैं। आपके पास क्या-क्या उपलब्धियां हैं जो आप जनता के बीच में जाएंगे और उनको गिनवाएंगी?
देखिए, मेरे वार्ड में जो एक वार्ड नंबर चार ही था जहाँ टॉयलेट, पब्लिक टॉयलेट नहीं था, तो मैंने अपने समय पे आके टॉयलेट बनवाया और सफाई कर्मचारियों के शेल्टर रूम बनाए जो बैठने के लिए उनके लिए जगह नहीं थी, अपना अटेंडेंस वगैरह लगाने के लिए इधर उधर घूमते थे, तो मैंने चार ऐसे शेल्टर रूम बनाए।
जी।
तो मैं अपने जो जनता के बीच में जाऊंगी, अपने विकास कार्यों को लेके जाऊंगी और साफ़ सफाई से रिलेटेड जो जगह जगह अभी आपने देखा होगा हमने ढलाव घर ख़त्म कर दिया, जहाँ कूड़ा पड़ा रहता था वहाँ अब कॉम्पैक्टर मशीन लग गई है और वहीं कूड़ा जमा होएगा और वहीं खाद बनेगी, गीला और सूखा कूड़ा अलग होगा और वहीं खाद बनेगी। तो ये समस्या जो सबसे मेन कूड़े की जो समस्या थी वो ईस्ट दिल्ली ने ख़त्म कर दी है। अपने वार्ड में हमने ये कॉम्पैक्टर लगवाया है। तो मैं अपने विकास कार्यों से ही जानी जाऊंगी और जो जनता के बीच में मैं लेके जाऊंगी अपना कार्य, विकास कार्य लेके जाऊंगी।
ठीक है, शुक्रिया। तो रजनीश बबलू पांडे हमारे साथ मौजूद थी, न्यू अशोक नगर से ये पार्षद हैं। इनका साफ तौर पे कहना है कि बीजेपी एक बार फिर से एमसीडी पे कब्जा करेगी, दिल्ली सरकार यानी आम आदमी पार्टी को मौका नहीं मिलेगा एमसीडी में, और जब तीनों निगम एक हो जाएंगे तो बेहतर विकास दिल्ली में और जो निगम के जो कर्मचारी है उनकी सैलरियां भी समय पर मिल पाएगी। और जो रेवेन्यू का मुद्दा था एमसीडी कर्मचारियों को लेकर के, तीनों निगम अगर एक हो जाते हैं तो रेवेन्यू बड़ी आसानी से और बेहतर तरीके से कर्मियों तक भी पहुँच सकता है। फिलहाल लेते हैं Sunnice News के लिए कैमरा पर्सन रोहित के साथ मैं विशाल, धन्यवाद।